देश में इस समय पाकिस्तानी महिला Seema haider और Sachin की प्रेम कहानी चर्चा का विषय बनी हुई है। इसी बीच Seema haider पर पाकिस्तानी जासूस होने का भी आरोप लग रहा है। वहीं अब यूपी एटीएस की टीम ने पाकिस्तानी निवासी Seema haider को हिरासत में ले लिया और गुप्त स्थान पर Seema haider से एटीएस ने पूछताछ शुरू कर दी है। Seema haider शुरू से ही एटीएस के राडार पर थी। वह नेपाल के रास्ते अपने प्रेमी Sachin से मिलने भारत आई। अब एटीएस की टीम व्हाट्सएप चैट और तमाम सबूतों के आधार पर आगे की पूछताछ करेगी। इसके साथ ही सीमा के आईडी कार्ड हाई कमीशन भेजे गए हैं और पता चला है कि सीमा के चाचा Pakistan आर्मी में सूबेदार और सीमा का भाई पाकिस्तानी सैनिक है। सीमा से अभी भारत की सुरक्षा एजेंसी पूछताछ करेंगी। प्रेम कहानी से लेकर भारत में आने तक के सभी पहलुओं पर पूछताछ हो रही है। यूपी पुलिस के एक बड़े अधिकारी ने कहा कि सीमा एक पाकिस्तानी नागरिक है और उसके आने में बहुत सारे पेंच हैं। ऐसे में उससे पूछताछ लाजिमी है, इसलिए देश की सुरक्षा में लगी ऐसी सभी एजेंसी उससे पूछताछ करेंगी। सीमा और Sachin Meena 2019 में pubg खेलने के दौरान एक दूसरे के संपर्क में आए और फिर इनकी प्रेम कहानी शुरू हुई। इसके बाद फिर 13 मई 2023 को Seema haider नेपाल के रास्ते बस में सवार होकर भारत में आ गई। उत्तर प्रदेश पुलिस के अनुसार सीमा और Sachin ग्रेटर नोएडा के रब्बूपुरा इलाके में रहते हैं, जहां Sachin किराने की दुकान चलाता है। वहीं पुलिस ने सीमा को बिना वीजा के नेपाल के जरिए अपने चार बच्चों के साथ अवैध तरीके से भारत में घुसने को लेकर 4 जुलाई को गिरफ्तार कर था। इसके साथ ही Sachin को अवैध शरणार्थी को पनाह देने के आरोप में जेल भेजा था। हालांकि इन दोनों को बाद में छोड़ दिया था और अब फिर से यूपी एटीएस ने सीमा को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है।